नमस्कार आप देख रहे हैं RAD News और मैं हूँ बीना सिंग आपके साथ हरिद्वार कुंग मेला 27 फरवरी 2021 से शुरू होने जा रहा है ऐसे में बड़ी संख्या में श्रद्धालूओं के शामीर होने के मद्धिनजर श्रद्धालूओं के व्यापक स्वास्तहित को देखते हुए उत्तराखंट राजे सरकार ने कुंग मेला में आने वाले श्रद्धालूओं के लिए COVID-19 से जुड़े प्रोटोकॉल का पालन अनिवारे किया है इसे कड़ी में किसी प्रकार की असुविधा से बचने के लिए ट्रेन से हरिद्वार पहुँचने वाले श्रद्धालूओं को यात्रा से पूर्फ रजिस्ट्रेशन कराना भी जरूरी है श्रद्धालूओं को COVID-19 टीका करन प्रमान पत्र अत्वा अधिक्तम 72 गंटे के अंदर जारी COVID-19 RT-PCR नेगेटिव रपोर्ट साथ रखना जरूरी है ऐसा नहीं करने पर आपको कुंब मेला परिसर में एंट्री नहीं मिलेगी यूँ कहे कि आपके लिए टीका करन और टेस्ट प्रमान पत्र एक पास का काम करेगा ये दोनों में से कोई एक रहेगा तब ही ये माना जाएगा कि आप कुम्ब मेले में आए लोगों के लिए खतरनाक नहीं है बिना प्रमान पत्र के आप लाखों लोगों की चांद के दुश्मन बन सकते हैं इसलिए उत्तराखंड सरकार ने ये एहम फैसला लिया है लिहाजा आप हरिदवार कुछ करने से पहले या तो टीका लगवा ले या फिर अपना कोरोना टेस्ट करवा कर प्रमान पत्र जरूर हासिल कर ले कि यूँ आप दूसरों के लिए खतरनाक नहीं है